नमस्कार आपका स्वागत देर राजनामा दुनिया पे मैं आप लिनम आपके साथ एक वक्त बस सलीम जावेद की जोड़ी ने बॉलीवुड को एक से बढ़कर एक फिल्म में दी हाला कि एक वक्त के बाद इनकी लिजेंडरी जोड़ी तूड़ गई अब सलीम खान के बेटे और एक्टर अरबास खान ने इसे लेकर अपनी राय रखी है अरबास ने कहा कि उन्हें कभी नहीं सोचा था कि सलीम और जावेद फिर से कभी साथ होंगे अरबास के मताबिक वे चोड़ा साल के थे जब ये जोड़ी तूटी थी हाला कि कुछ दिन पहरे जब सलीम खान की तवित खराब थी तो जावेद अक्तर उनके घर आये थे उन्होंने करीब दो गंटा सलीम खान के साथ बिताया था अरबास के मताबिक दोनों को साथ देखना उनके लिए किसी अजूबे से कम नहीं था अरबास ने कहा कि वो दोनों अब अक्सर फोन पर बाते करते हैं सलीम और जावेद भले एक दूसरे से अलग हो गए हो लेकिन दोनों के बच्चों के बीच दोस्ती खराब नहीं हुई खान भाईयों का फरान अक्तर और जोया अक्तर से मिलना जुलना जारी रहा उस वक्त को याद करते वे अरबास ने कहा हम जावेद साहब से मिला करते थे जावेद साहब भी हमारे घर आते थे हम भी उन से उनके घर जाकर मिलते थे जोया और फरान के साथ भी हमारी फैनली संबन्द थे वे दोनों हम लोगों से उमर में चोटे थे जब डैडी और जाविद साहब में अलगा हुआ तो हम बच्चे काफी ज़्यादा प्रभावित हुए थे अरबास ने आगे कहा हम लोगों ने कभी नहीं सुचा था कि डैडी और जाविद साहब दोबारा दोस्त बनेंगे वे दोनों अक्सर फोन पर बाते करते हैं जाविद साहब डैडी से उम्र में छोटे भी हैं इसलिए वे अक्सर उनकी तविद की जानकारी लेते रहते हैं इसी के साथ बने रहे राजनामा दुनिया के साथ धन्यवाद